चलिए आज आपको मिलवाते हैं मेरे बगीचे के एक छोटे से नन्हे से मेहमान से। ये मेरे पास कई सालों से है, लेकिन बहुत सारे पौधों के बीच में छुपा रखा रहता है, कभी नंबर ही नहीं आया इसका कि आपसे परिचय कराऊं। तो चलिए आज इसके बारे में बताते हैं। आप समझ ही गए होंगे क्या है, फिर भी बता देती हूँ। इसका नाम है leopard Lily. नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। आप देख रहे हैं इंडियन टेरेस गार्डनिंग आर्ट। तो यूँ तो मैं छत पर बहुत भर भर के सब्जियाँ उगाती हूँ, लेकिन साथ ही बहुत सारे ऑर्नामेंटल प्लांट्स भी मेरे पास हैं और अडेनियम भी हैं। तो ये जो प्लांट है ये लिली की प्रजाति है, leopard Lily. वो आपको पत्ते देख के समझ में आ रहा होगा, चित्तीदार पत्ते हैं इसके, डॉट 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 हैं इसमें, और यही इसको ब्यूटीफाई करते हैं, बहुत सुंदरता देते हैं। ज़्यादातर लिलीज़ हम जो लगाते हैं वो फूल के लिए लगाते हैं। इसमें भी एक पतली सी डंडी निकलती है और फूल भी खिलता है, लेकिन उसके फूल में बहुत ब्यूटी नहीं होती, छोटा सा फूल होता है। इसे हम पत्तों के लिए ग्रीनरी ऐड कर ऐड करते हैं, उसके लिए उगाते हैं। आज जान लेते हैं इसको कैसा वातावरण चाहिए, कैसी प्लेस पर रखना चाहिए, कौन सी खाद, कौन सी मिट्टी क्या देना चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं मिट्टी की बात करूंगी। तो जो मैं सेकुलेंट्स के लिए मिट्टी बनाती हूँ, जो जिसमें रेत रहती है मात्रा में, मिट्टी और रेत, थोड़ा सा कोकोपीट और थोड़ी धान की भूसी मिला के बिल्कुल ही हल्का मटेरियल। ऐसा मैं क्यों करती हूँ? क्योंकि इसमें प्याज जैसे कंद बनते हैं, यानी कि बल्ब वाला प्लांट। तो कोई भी बल्ब वाला प्लांट होगा वो अपनी हमारी जो एमरेसिस लिली हो या दूसरी फुटबॉल लिली हो या ये leopard Lily हो, कोई भी लिली हो या कोई भी पौधा जिसमें नीचे कंद होता है, उसको बहुत भुरभुरी मिट्टी चाहिए होती है। तो धान की भूसी मिलाने से और थोड़ी सी रेत मिलाने से भुरभुरापन आ जाता है, और साथ ही पोषण चाहिए इसके लिए थोड़ा वर्मी कंपोस्ट मिला देते हैं। यदि मैं एग्जैक्ट मात्रा में बताऊं तो यदि मैं एक बड़ा सा कंटेनर भर के, मान लीजिए गमला भर के मैं मिट्टी ले रही हूँ, उस गमला भर के मिट्टी में, इतने बड़े गमले भर की मिट्टी में एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट काफ़ी हो जाएगा। धान की भूसी तो आप ज़्यादा भी डाल देंगे तो कोई नुकसान नहीं होगा, बस हाथ से छू के देख लें। चार मुट्ठी पाँच मुट्ठी धान की भूसी आप डाल सकते हो।
और मिट्टी तो है ही इसमें, टेन परसेंट के आसपास रेत है इसमें। तो अब धूप की बात करें तो ऐसे ये सर्दियों में, बरसात में फुल सनलाइट में भी रह जाती है, लेकिन गर्मियों में मैं बहुत सारे ऑर्नामेंटल प्लांट्स के साथ छुपा के इसको अंदर की तरफ रखती हूँ। अगर आप बालकनी में ऐसी जगह रखेंगे जहाँ भोर की पहली किरण आएगी और दस ग्यारह बजे तक की धूप रहेगी, तो इसकी पत्तियों में बहुत अच्छे हरे कलर रहेंगे। जो इसका ये प्रिंट है ना, ये बहुत ऐसा क्लियर दिखेगा और ऐसा उदास सा पत्ता नहीं होगा। जैसे ही धूप ज़्यादा लग गई ना, हार्श लाइट में इसके पत्ते मुरझा जाते हैं, रौनक चली जाती है। वैसे ये हार्डी प्लांट है, मेरे पास कई साल से है और इग्नोर भी रहा, <laughs> मतलब एक कोने में पड़ा रहा, लेकिन मरा नहीं कभी। तो किन परिस्थितियों में ये मर सकता है? अगर इसको ज़्यादा पानी दे देंगे तो बल्ब में रूट रॉट हो जाएगा। आज इसका प्रोपोगेशन और आप इसका रीपॉटिंग दोनों दिखा देते हैं। मुझे आज ध्यान आ गया, मैं रिपोर्ट करने जा रही थी तो मैंने मुझे लगा कि मैं आपको इसका वीडियो भी दिखाऊं। तो मैंने नीचे थर्माकोल के टुकड़े डाले हैं ताकि वज़न कम हो, ईंट के ठीकरे की जगह। और बस बहुत साधारण तरीके से इसकी पुरानी लाल मिट्टी, देखिए जब से आया है तब से रिपोर्ट किया ही नहीं है, तो लाल मिट्टी हटा देंगे। इसी में से हम अलग-अलग बल्ब निकाल कर एक से हज़ार बना सकते हैं, जितने बल्ब हैं उतने अलग पौधे बना सकते हैं। लेकिन मैं ऐसा कुछ नहीं कर रही, मेरे पास कंटेनर नहीं है, मैं सिंपल रिपोर्ट करूँगी। तो इसको बस लगा के, और पहला पानी जो दूंगी मैं वो साफ नाम का फंगिसाइड थोड़ा सा मिलाकर और फंग फंगिसाइड का पानी दूंगी। उसमें कभी मान लो कोई कट लग गया या फंगस लगने का डर रहता है तो उससे बचा रहेगा ये। तो बस देखिए रिपोर्टिंग हो गई, प्रोपगेशन आपने देख लिया। और leopard Lily ज़रूर लगाइए, थोड़ा सा यूनिक प्लांट है, सब जगह दिखता नहीं है, तो यूनिक प्लांट तो ज़रूर लगाना ही चाहिए आपको। सो, कैसा लगा आज का ये वीडियो, और आप में से किस किस के पास है ये प्लांट ज़रूर बताइए, और आप लोग कैसे इसकी केयर करते हो। मैं खाद वाद तो ऊपर से कुछ डालती नहीं हूँ, मेरे इस मिक्सचर में ही बना है। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।